गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स लीगल एडवाजर के सेग्मेंट में आपका बहुत बहुत वागत है फ्रेंड्स आज हम बात करेंगे कि जैसे कोई भी ब्यक्ति बिना लाइसेंस के कोई हतियार रखता है तो इस बारे में हमारा भारती जो कानून है क्या कहता है और इसमें किस प्रकार की ऐसे ब्यक्ति को सज़ा हो सकेगी तो इस बारे में बात करते है तो फ्रेंड्स यदि कोई ब्यक्ति कोई भी अवाइद असलाह रखता है या माली जो कोई तल्वार रखता है चाकू या फारसा रखता है बिना LICENS के हम सिख लोगों की बात नहीं कर रहे हैं क्योंकि उनके धर्में यह चीज जी लादा इनको परमीसन लेकिन उसके अलावे यदि कोई बेक्दी रखता है बिना license के तो यह अपने अपमे friends अपराद है इसको arms act के अंतर अपराद बनाया गया है तो इसमें यदि कोई बेक्दी रखता है तो arms act जो होता है उसकी idhara चार बटे 25 के अंतर अंतरगत तीन वर्स का कारावास का इसमें प्रावधान किया गया है लेकिन फ्रेंड्स यह कोगनी जेबल ओफिंस है अगर पुलिस को पीसी प्रकार की सूचना मिलती है यह कोई प्राइबेट पब्लिक प्लेस पे कोई बेक्ति घुमते हुए इस तरह के गन के बारें बात करते हैं जैसे कोई बीमने लाइसेंस के कोई गन रखता है यानि बंदूक रखता है बीना लाइसेंस की तो उसका अलग से कानून उसे में यह होगा कोई गान रखता है तो पुलिस उसको गिराफ़तार कर लेगी और उसको मजिस्टेट कोट से जमानत मिल जाएगी लेकिन यद यदि कोई उस तरह के कारण है नहीं जमानत मिलती तो वर डिस्टिक कोट से भी अप्लाई लिए कर सकता है तो फ्रेंट्स अगर कोई भी आप हतियार रखें तो उसका पहले लाइसेंस करवा ले उसके बाद ही कोई भी हतियार रखना चाहते रखें बिना कानून में यह प्राधान किया गया है कि बिना लाइसेंस कि आप कोई भी हतियार नहीं रख सकते तो यह दोनों कोगनिजेबल ओफिंस में आते हैं तो फ्रेंड्स आसा करता हूं जो मैंने जानकारी दी है जरूर पसंद आएगी लेकिन फ्रेंड्स यह दी जैसे कोई अब आवाइध यानि बिना लाइसेंस के गन रखते हैं और उस गन को यूज करते हैं मालेजे किसी फिर फाइरिंग करत आई पीसी लगेगी आप पे तो फ्रेंड्स कोई भी हतियार आवाइध हतियार न रखें अगर कोई आपको शाओ कर रखने का तो आप पहले लाइसेंस उसका बनवा लीजिए तो फ्रेंड्स जो मैं वीडियो बनाता हूं इसके नौटिफिकेशन आपको मिलते रहें आप उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल आइकन प्रेस कर लिजिए तो आज के लिए इतना ही बहुत-बहुत धन्यवाद है वानाइस टाइम